नमस्कार प्रभात्खबर.com किस प्राइम सो में मैं महीमा आप सभी का स्वागत करती हूँ स्मार्ट वॉच के फीचर्ज के कारण सभी वर्गों के लोग इसे काफी पसंद कर रहे हैं तो अच्मराची के कुछ दुकानों में जाएंगे और जानेंगे कि आपके बजट में अच्छे फीचर्ज के साथ कौन-कौन सा स्मार्ट वॉच अवैलेबल है कौन-कौन सा स्मार्ट वॉच आपके पास अवैलेबल है हम लोग के पास सारा ब्रैंड मिल जाएगा जैसे की नॉइज मिल जाएगा, मैक्सिमा मिल जाएगा, बोट का मिल जाएगा ऐसा मतलब कौन सा वाच है जो स्टुडेंट लोग के अच्छे फीचर्स और अच्छे बज़ेट में आ सकता है अगर कॉलिंग के लिए देखा जाए और ज्यादा फीचर्स के लिए तो हम लोग नॉइस का ले सकते हैं कलर फिट आइकन बज ठीक है जो कि आपका 3500 में आता है पर उसमें आपको कॉलिंग भी देते हो और बाती बात बहूत सारा फीचर्स देता मैक्सिमाम किस प्राइस का आपके पास वाच है मैक्सिमाम euxब में पास 45 fed cannot के कौन से बास आएगा आए आपका ये ऊजिया वाट्समाइब का मेत्रेक्ष वाच व्य आ फिजर क्याज है अर्फरेट वह वह आपका है इसम में हार्ड ट्रेट्स यूप बताता है और इसमें कॉल इंग नहीं है है और वाटसाब में जितना भी आता है नाटिफिकेशन यह सब इसमें सो होता है अचा यह जो बाजार में समार्ट वाच अब ज्यादा ट्रेंड कर रहा है तो इसके आने से नॉर्मल वाच का बिकरी कम हुआ है नहीं ऐसा तो कुछ नहीं मगर अब सब कोई चा रहे हैं कि हम लोग स्मार्ट वाच ही लें क्यूंकि यह मतलब पानी वानी में भी जाने से कोई दिक्कत नहीं होता है वाटर रेजिस्टेंस रहता है इसमें वन मीटर देफ तक आप जा सकते हैं इसको लेके फ्रेस वाटर में अच्छे को यह सा समार्ट में बच्चों में भी काफी क्रेज होता है वाच अलग अलग तरीके का पहनने का तो बच्चों के लिए कुछ है बच्चों के लिए भी आजाएगा फायर बोल्ट का यह जाएगा 2200 में इसमें बहुत सारा गेम मोड भी दिया हुआ अगर आपको स्पोर्ट करना मॉर्निंग वाक में जाना है वो सब अपसेट कर सकते इसमें आपके पास कौन-कौन सा स्मार्ट वाच अवैलेबल है और किस-किस फीचर के साथ हमारे पास सारे बरंड का वाच अबलेबल है जैसे सैमसंग आइफोन रियल मी फायर बोल्ट बॉट बॉट न इसमें आपको 14 इसमोर्ट मॉट मिलेगा 1.7 संटीमिटर का डिस्पले मिल जाएगा साथ में इसमें मैसेंजर नॉटिफेकेशन यह सब सारा कुछ मलब नॉर्मल वाच में जितना कुछ मिलता है वह सारा फीचर साबस कॉलिंग के बिना है और सबसे महंगी कौन से वाच है स हम लोग आइफोन का एपल का स्रीज 7 देख सकते हैं यह 44 mm के साथ मिलेगा यह 38000 के रिंज में आ जाएगा इसको जैसे कि हम लोग खोल के भी दिखा सकते हैं अगर आपको इसका लुक दिखना है तो यह यह यहां पर बैल्ट हो जाएगा और यह वाच है ठीक है यह स्रीज 7 में ठाटी 38000 के रिंज में आ जागा ठीक है पर इस पर कहाना यह एपल से ही कनेक्ट होता है यह 18000 के रिंज में हैं सामसंग का यह GPS मॉडल है पलसे सेगूलर भी आता है अगर आप थोड़ा सा और प्राइजन बढ़ते है 4000 तो यह सेगूलर आगा जिसम लगा के कॉलिंग भ सबसे जादा अभी हम लोग तो जादा प्रिफर करते नौइस का नौइस का जो प्राइज रिंज हो 35 3500 के रिंज में कॉलिंग वाच मिल जाता है यह सब के बजेट में आ जाता है और ब्राइज भी देखेंगे तो नौइस बहुत अच्छा ब्राइज का रिप्लेस्मेंट देता है आईपी 68 है वाटर पूप एंड डश्पूप दोनों मिल रहा है इस पर कॉलिंग है डिस्प्ले साइज भी अच्छा और IPS स्क्रीन मिल रहा है और कलर भी इसमें एक से कलर आते रहते हैं बैटरी बैटरी का बैकप देखेंगे तो हम लोग 10 डेज अलमोस लिखता है लेकिन 7-8 डेज देता है ठीक है इसका लुक भी जो है बहुत आसमा यह इसका ग्रीन कलर में है बाकी कलर भी बहुत सारे है इस पर और यह 3500 का सबसे देखा जा तो वैली फोर मानी डिवाइज में यह सबसे बेस्ट वाच मिल जाएगा और बाकी अगर आप बहुत अगरा म का मज़ा ने ले सकते हैं और अगर आप ऐसा लगा रहे तो ओवेसली फीचर्स के लिए ही लगाएंगे तो नॉइस एक अच्छा ब्रांड है उसको हम लोग 3500 में कॉलिंग वाच को ले सकते हैं